नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the GS platform YouTube channel में। तो देखिए, आज मैं आपको संस्कृति एवं कला से संबंधित कुछ प्रश्नों से अवगत कराना चाहूँगा, क्योंकि ये भी एक कोर्स का भाग है। जैसा कि देखिए, ये आपका यहाँ पे जो दिख रहा है, ये अपना सिलेबस है, शिक्षक भर्ती का जो सिलेबस है। इसमें आप देखिए बहुत ही ध्यान से कि जो अपना समसामयिक घटना चक्र यानी कि जो करंट अफेयर का पार्ट है, उसमें एक चीज़ और दी गई है, अंत में लिखा हुआ है भारतीय संस्कृति एवं कला। तो देखिए, भारतीय संस्कृति और कला को करंट अफेयर के टॉपिक में दिया गया है। तो देखिए, इसको भी हम लोगों को सही से पढ़ना है, क्योंकि करंट अफेयर के टॉपिक में इसको शामिल करने का मतलब ये है कि इसके भी प्रश्न आएंगे। तो केवल करंट अफेयर नहीं पढ़ना है, उसके साथ साथ भारतीय संस्कृति और कला के प्रश्नों को भी हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा। तो ये देखिए, जो भी मैंने बताया है ये जो टू द पॉइंट है, यानी कि सिलेबस में दिया गया है। कोई भी ऐसी वीडियो ये नहीं है, नहीं है कि मैं अपने मन से या अपने तरफ से कुछ भी बना रहा हूँ। ये देखिए, सिलेबस में दिया गया है। तो मित्रों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको शिक्षक भर्ती से रिलेटेड कुछ, कुछ ना कुछ सामग्री मिलती रहती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे इस चैनल the GS platform को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, जो कि आपकी है भारतीय संस्कृति एवं कला से रिलेटेड। तो देखिए, इस वीडियो में 25 क्वेश्चन कवर किए गए हैं, जो कि 25 क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे भी एक दो वीडियो भारतीय कला एवं संस्कृति टॉपिक से आपकी आएगी और आना भी चाहिए, क्योंकि ये अकॉर्डिंग टू सिलेबस है। सिलेबस में दिया गया है। करंट अफेयर वाली टॉपिक में आप देखेंगे तो अंत में लिखा है भारतीय कला एवं संस्कृति। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा। तो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है मधुबनी पेंटिंग। मधुबनी पेंटिंग किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए, ये एक चित्रकला का एक प्रकार होता है। तो इस चित्रकला को बिहार में, ये बिहार की एक पेंटिंग का एक नमूना है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। मधुबनी पेंटिंग कहाँ से है? बिहार से। दूसरा प्रश्न देखिए, सिंगे खब्बास यानी सिंधु दर्शन, सिंगे खब्बास सिंधु दर्शन उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो लेह लद्दाख यानी जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। ठीक है, तीसरा प्रश्न देखिए, भारत में कुंभ मेलों का आयोजन कहाँ कहाँ पर होता है? तो देखिए, भारत में चार जगह पर कुंभ मेलों का आयोजन होता है। चारों जगहों को आपको याद रखना है। ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि उन चारों जगहों के नाम लिखिए। तो चार स्थान देखिए, पहला है नासिक, गोदावरी नदी के किनारे है, हरिद्वार गंगा नदी के किनारे है, इलाहाबाद गंगा और यमुना तथा अदृश्य सरस्वती के संगम पर है, तथा उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे है। तो इन चार जगहों पर कुंभ मेलों का आयोजन किया जाता है। आगे देखिए, कुछ फसल के अंत पर जो मनाए जाने वाले त्यौहार यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है बिहू त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो देखिए, बिहू त्यौहार असम में मनाया जाता है, जो एक वर्ष में तीन बार मनाया जाता है, क्योंकि हर हर बार फसल कटाई के टाइम पर ये त्यौहार मनाया जाता है। ठीक है, तो आगे देखिए यहाँ पर ओणम किस प्रदेश का त्यौहार है? तो ओणम देखिए केरल का त्यौहार है। केरल, केरल में ओणम मनाया जाता है। फसल कटाई के समय ये भी त्यौहार मनाया जाता है। महाबली देवता की इस समय पूजा की जाती है, ठीक है। आगे देखिए, पोंगल किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए, पोंगल त्यौहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। ये जनवरी माह में फसल कटाई के समय पर मनाया जाता है। जब भी फसल को काटने का टाइम आता है तो पोंगल त्यौहार मनाया जाता है। आगे देखिए, बैसाखी त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो देखिए, बैसाखी त्यौहार पंजाब में मनाया जाता है। ये भी आपका फसल कटाई से रिलेटेड ही एक त्यौहार है, पंजाब में मनाया जाता है। आगे देखिए, अतापू किस त्यौहार से संबंधित है? तो ओणम से संबंधित, अभी ऊपर डिस्कशन किया जा चुका है, ओणम से संबंधित ही अतापू एक अतापू संबंधित है। और अतापू क्या है? घर में बनाई गई रंगोली जो होती है, कलाकृतियां जो होती हैं, उस रंगोली को ही अतापू कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस चीज को। नेक्स्ट देखिए, संगीत नाटक। संगीत में एक नाटक होता है तमाशा, किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए, तमाशा जो लोक नाटक है वो आपका महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है। देखिए, दसवां प्रश्न है, आदिगुरु शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ कौन से हैं? आदिगुरु शंकराचार्य ने अपने दर्शन के प्रचार प्रसार हेतु, देखिए भक्ति भक्ति आंदोलन के एक प्रमुख संत रहे हैं शंकराचार्य, इन्होंने अपने दर्शन के प्रचार प्रसार हेतु भारत में चार दिशाओं में चार मठों की स्थापना की है, जो कि है ज्योतिर्मठ, श्रृंगेरी मठ, द्वारका, गोवर्धन पीठ। देखिए, चार दिशाओं में, ऐसी उत्तर दिशा में उन्होंने बद्रीनाथ की स्थापना की है, बद्रीनाथ में उत्तराखंड राज्य में है, जो कि ज्योतिष पीठ है वहां पर, ठीक है। दक्षिण में उनका है मैसूर की जगह पर, जो कि कर्नाटक राज्य में है, वहां पर है आपकी श्रृंगेरी पीठ, ठीक है। वहां पर कौन सी पीठ है? श्रृंगेरी पीठ, ध्यान रखेंगे। और पूर्व में उन्होंने पुरी में स्थापित किया है, पुरी, पुरी नामक जगह पे, तो ये उड़ीसा में है, वहां पर है आपकी गोवर्धन पीठ, ठीक है। और पश्चिम में आपका द्वारका है, पश्चिम में आपका द्वारका जगह है जो कि गुजरात में है, वहां पर आपकी है शारदा पीठ, ठीक है। तो वहां पर ध्यान रखेंगे इस चीज को, ये सभी वहां पे शंकराचार्य ने चार मठ स्थापित किए हैं, तो बस ध्यान रखेंगे। ग्यारहवां देखिए, किस राज्य में बौद्ध स्थल ताबो मठ स्थित है? तो देखिए, बौद्ध स्थल ताबो मठ हिमाचल प्रदेश में है। बारहवां प्रश्न देखिए, लोसांग या लोसरंग उत्सव एक उत्सव होता है, त्योहार होता है, ये कहाँ मनाया जाता है? तो सिक्किम में मनाया जाता है। और भोटिया समुदाय एक जनजाति होती है सिक्किम में, तो भोटिया समुदाय समुदाय इस त्योहार को मनाता है। तेरहवां प्रश्न देखिए, चपचार चपचार कुट त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो मिजोरम का ये त्योहार है, ठीक है। चपचार कुट त्योहार कहाँ का है? मिजोरम का। चौदहवां प्रश्न देखिए, यहूदियों का पूजा स्थल क्या कहलाता है? यहूदी लोग जहाँ पर अपनी पूजा अर्चना करते हैं उसको क्या कहते हैं? तो सिनेगॉग कहते हैं उसको, ठीक है, सिनेगॉग। आगे देखिए, चित्रगुप्त जो कि कायस्थों के देवता होते हैं, चित्रगुप्त कायस्थों के देवता, उनको यमराज के सहायक भी कहते हैं, यानी यमराज के असिस्टेंट कह सकते हैं, सहायक कहा जाता है, ठीक है। तो चित्रगुप्त का एकमात्र मंदिर भारत में कहाँ पर है? तो कांचीपुरम में है। और कांचीपुरम कहाँ पे है? तमिलनाडु में। तमिलनाडु के कांचीपुरम में चित्रगुप्त का भारत में एकमात्र मंदिर है और उसका क्या नाम है? चित्रगुप्त स्वामी मंदिर, ठीक। मंदिर का नाम भी उन्हीं के नाम पर पड़ा है, चित्रगुप्त स्वामी मंदिर, ठीक है। आगे देखिए, सूफिया कलाम एक भक्ति संगीत है। देखो सूफी मत क्या है?
मुस्लिमों में जो संगीत के प्रति आसक्त होते हैं लोग या जो संत, वो सूफी संत कहलाते हैं। जैसे भारत में मोइनुद्दीन चिश्ती, निजामुद्दीन औलिया, शेख सलीम चिश्ती, ठीक है, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ये सब सूफी संत रहे हैं। तो देखिए उसी से रिलेटेड एक प्रश्न है कि सूफिया कलाम एक भक्ति संगीत है और ये किस राज्य का है? तो देखिए कश्मीर का है, कश्मीर का एक भक्ति संगीत है। आगे देखिए रथ यात्रा महोत्सव कहाँ का, कहाँ आयोजन होता है? तो देखिए रथ यात्रा महोत्सव पुरी में होता है, ठीक है। तो आगे देखिए उस्ताद अल्लाह रखा खां कहाँ, कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो देखिए उस्ताद अल्लाह रखा खां कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो तबला बजाते हैं, ठीक है। आगे देखिए प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी किस घराने से संबंधित हैं? तो ये किराना घराने से संबंधित है, ठीक है, ये इनका आंसर है किराना घराना, ठीक। बीसवां प्रश्न देखिए चाक्यार कुथु नृत्य किस राज्य का है? तो चाक्यार कुथु नृत्य एक प्रकार का नृत्य है, ठीक है, तो ये केरल का है, चाक्यार जाति द्वारा ये आ, मनाया जाता है, ठीक, या इसको चाक्यार जाति के लोग इस नृत्य को करते हैं। भरतनाट्यम नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो देखो कला एवं संस्कृति के बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न है। भरतनाट्यम नृत्य तमिलनाडु का है। कथक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए कथक राज्य, कथक जो नृत्य की एक शैली है वो उत्तर प्रदेश की है। अगला देखिए कुचिपुड़ी नृत्य किस राज्य का है? तो देखिए कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। आगे देखिए मोहिनी अट्टम राज्य में कौन सा नृत्य होता है, मतलब सॉरी मोहिनी अट्टम किस राज्य का नृत्य है? तो मोहिनी अट्टम देखिए केरल का है, ठीक है। और पच्चीसवां और अंतिम प्रश्न है ओडिसी नृत्य किस राज्य से जुड़ा हुआ है? तो ओडिसी अपने उस राज्य के नाम से ही संबंधित है, उड़ीसा से। तो देखिए यहाँ पर मैंने 25 क्वेश्चन आपको दिए, 25 क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कला एवं संस्कृति के लिहाज से काफ़ी अच्छे प्रश्न है। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। कमेंट करके आप बताइए कि क्या कला एवं संस्कृति पर इसी तरह का एक और वीडियो आपको चाहिए। तो वीडियो को अंत में खत्म करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना इस तरह से ना भूलें, जिससे कि आपको नई वीडियो मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।